हेलो दोस्तों, कैसे हो? आपका स्वागत है Tripan study centre में। आज जो हम करने जा रहे हैं क्लास नाइन्थ का ज्योग्राफी का चैप्टर चैप्टर नंबर फाइव, यानी जो है Natural Vegetation and Wildlife, यानी प्राकृतिक वनस्पति और वन्य जीवन जो है कक्षा नौ का भूगोल का चैप्टर जो है अध्याय पाँच है, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है, प्राकृतिक वनस्पति और वन्य जीवन। इसमें एक कुछ क्वेश्चन सेलेक्ट किया गया है जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है एग्जाम व्यू से, जिसको आपको नोट करना चाहिए, समझना चाहिए और एग्जाम की तैयारी में लगाना चाहिए। ये क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसलिए हर समय जो है ये महत्वपूर्णता अपना बनाए रखेगा। ठीक है, चलिए देखते हैं हमारा क्वेश्चन आज क्या है। The next twelve question. The next 12 question, why should we conserve both the flora and fauna? Explain with some example. There is a most important question here. Why should we conserve both flora and fauna? Why? Conserve of flora and fauna. Explain some example. We can understand why the flora and fauna should be a conserved by their understanding their use with the example given below. Among the flora, tree provide as the woods to serve our various requirement. Besides the providing to the shelter from to the hot sun in summer. You know that first point is clear. Among the flora, tree provide as there is a wood to be a serve our various requirement. Besides provide to shelter from to the hot sun in a summer. And second here, crop provide our food including cereals, vegetables and fruits. The crop provide our foods including cereals, vegetables and fruits. And third here, many plant extract are used for making a medicine to cure and prevent of disease. The third point is the most important and common here. Many plant extract are used for the making of medicine to be cure and prevent a disease. And fourth point here is important. Among the fauna is a milch animal provide to milk product as a food. Among the fauna, milch animal provide a milk product as a food. And fifth here, poultry animal provide a eggs and other animals well as the fish are also providing us a food articles. There is important here, poultry, poultry animal provide to the eggs and other animals as well as fish are also providing us food articles. And sixth point is important here. Insect help in a pollination of crop and biological control other harmful insect. All this maintenance of balance ecosystem and so should be conserved. There is a most important flora and fauna. There is a protect for the, our environment and give us uh, useful for us.
अगला बारहवां क्वेश्चन जो है काफ़ी महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन यही कहता है कि हमें वनस्पति और जीवों दोनों का संरक्षण क्यों करना चाहिए। यही तो Tripan से चिल्ला चिल्ला के कह रहा है कि हमें वनस्पति और जीवों का संरक्षण करना चाहिए क्योंकि यही हमारा जीवन का लाइफ लाइन है। तो ये क्वेश्चन भी कहता है कि हमें वनस्पति और जीव, जीवों को दोनों को संरक्षण क्यों करना चाहिए, और कुछ उदाहरण के साथ आपको बताना है इसको। तो नीचे दिए उदाहरण से हम समझ सकते हैं कि वनस्पति और जीवों के संरक्षण क्यों करना जरूरी है। यानी दिए गए उदाहरणों से हम ये समझ सकते हैं कि वनस्पति और जीवों के संरक्षण क्यों करना जरूरी है। तो ये पहला पॉइंट ये साफ दर्शाता है कि पेड़ पौधों में पेड़ हमें अपनी विभिन्न आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए अपनी लकड़ी प्रदान करता है। आपको पता है कि पेड़ पौधे से जो है लकड़ियाँ मिलती है और इससे जो है हम अपना भोजन भी बनाते हैं और कई काम भी आते हैं। बेशकली आज सरकार ने सिलेंडर हर घर में कर दिया हो, लेकिन सरकार को शायद ये नहीं पता है कि पहले के समय में जो लोग होते थे ना, लक्कड़ जला के ही अपने लिए भोजन तैयार करते थे या काव डंग को सुखा के ही खाना बनाया करते थे, तो कई बीमारी से सुरक्षित हुआ करते थे। लेकिन आज हर घर में सिलेंडर है, हर जगह गैस बन रही है लोगों के पेटों में, तो ये सरकार शायद समझ नहीं पा रही है। कहते हैं जो मेहनत करता है, जो संघर्ष करता है, वही आगे बढ़ता है। ठीक है, तो ये बात सबको समझना चाहिए कि सौ सालों से जो है हम बिना सिलेंडर के साथ रह रहे थे, जी रहे थे, आज सिलेंडर के न जाने के कारण कितनी बीमारी भी पैदा हो रही है। ठीक है, इसमें इसमें जो है साइंटिफिक रिसर्च की आवश्यकता है, क्योंकि आज के समय में हर एक व्यक्ति जो है गैस की समस्याओं से जो है ग्रसित है। ठीक है, तो इसका कारण क्या बन रहा है, थोड़ा सोचने की आवश्यकता है। ठीक है, और पहले के समय में ऐसा कोई भी दुख जो है, तकलीफ जो है देखने को नहीं मिलता था। तो ये एनालाइज करने की आवश्यकता है कि आज क्या ज़रूरी है और क्या ज़रूरी नहीं है। यानी देखा जाए तो पेड़ पौधे हमें विभिन्न प्रकार के जो है लकड़ियाँ प्रदान करते हैं, साथ ही गर्मी में तेज़ धूप से आश्रय भी प्रदान करते हैं। यानी जब तेज़ धूप पड़ती है तो हम पेड़ों के नीचे छाँव में बैठ जाते हैं। तो पेड़ पौधे हमारे लिए कितने महत्वपूर्ण है ये तो समझ गए होंगे आप। दूसरा बात यही बताता है कि फसलें हमें अनाज, सब्जी, फल सहित भोजन प्रदान करती हैं। तो इसमें कोई दो राय नहीं है। हमें देखिए फसलें हमें अनाज, सब्जियाँ, फल सब चीज़ प्रदान करते हैं और ये सब किसके लिए कारण हुआ है? वनस्पतियों के कारण हुआ है। ठीक है, तीसरी बात पे हम अगर बात करें तो बहुत से पौधों का अर्क का उपयोग बीमारियों के इलाज और रोकथाम के लिए दवा बनाने के लिए उपयोग किया जाता है। ये तो आप भी जानते हो कि बहुत से पेड़ पौधे का जो है इस्तेमाल जड़ी बूटियों के रूप में किया जाता है, जिससे हमें लाखों टाइप की बीमारी जो है छुटकारा मिल जाती है। तो पेड़ पौधे वनस्पति हमारे लिए कितने महत्वपूर्ण है, ये बात आपके लिए ज़रूरी है और इसका संरक्षण करना कितना महत्वपूर्ण है, इस बात को आप समझ ही गए होंगे। चलिए देखते हैं अगला पॉइंट क्या है।
चौथा पॉइंट यही बताता है कि जीवों में दुधारू पशु भोजन के रूप में दूध हमें प्रदान करते हैं। देखिए दूध कितना महत्वपूर्ण है। सुबह उठते हो तो दूध के बना हुआ चाय चाहिए आपको, तो ये कौन देता है? जीव जंतु ही हमें देते हैं, फिर भी हम जीव जंतु का संरक्षण नहीं करते हैं। आज देखिएगा हर शहर में जाके देख लीजिए, जीव जंतु आपको शहर सड़कों पर नज़र घूमते हुए आती होगी। कोई सड़क में दुर्घटनाग्रस्त हो जाती है तो सड़कों पे घूमती है। आखिर ऐसा क्यों? क्या इनको पहले की तरह संरक्षित किया नहीं जा सकता? रोडों पर ये क्यों घूमते हैं? इसे प्रश्न चिन्ह है, ठीक है, कि आखिर इनको क्यों रोडों पर छोड़ दिया जाता है? क्या जो पालते हैं क्या रोडों पर छोड़ने के लिए रखे हुए हैं इसको? और इसी कारण न जाने कितने एक्सीडेंट होते हैं, कितने जो जीव जंतु मरते भी हैं, साथ में इंसान को भी काफ़ी नुकसान होता है, ठीक है। तो आज इंसान बहुत स्वार्थी हो गया है। जब दूध निकालने का समय होता है तो वो अपने जो है दूध निकालने के समय ले आते हैं और बाकी समय जो है इसको भटकने के लिए छोड़ देते हैं। तो ये कहीं का भी इंसानियत नहीं दिखता है किसी भी साइड से। तो इस पर जो है सरकार को कदम उठाना चाहिए कि कोई भी पशुपालन है, पशुपालन कर रहे हैं, अगर उनके जी, अगर उनके गाय भैंस कहीं अगर रोडों पर नजर आई तो उन पर जो है सख्त सख्त कार्रवाई करना चाहिए। तो ये सरकार तो कर नहीं रही है, सिर्फ जो है आंखें बंद करके देख रही है कि भाई रोडों पर जो है इंसान मरे और जानवर मरे, उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है, लेकिन सुबह जो है उनको चाय ज़रूर चाहिए। तो देखिए आप समझदार स्वयं हो कि अगर जीवों में अगर दुधारू पशु भोजन के रूप में दूध हमें उत्पादन देते हैं तो उनको संरक्षण करना भी हमारा परम दायित्व बन जाता है। कुक्कुट जंतु अंडे प्रदान करते हैं तथा अन्य जंतु मछलियाँ भी हमें खाद्य प्रदान करते हैं। देखिए मछलियों के कारण जो है कई जो मांसाहारी व्यक्ति हैं जो मछली खाते हैं, कहा जाए तो भारत में अगर देखा जाए तो मछली उत्पादन बहुत होती है और मछली के सेवन करने वाले भी बहुत हैं, लेकिन आज के समय में बड़े बड़े फैक्ट्रियों से जो कचरे कबाड़ निकलते हैं सब समुद्रों में घेर दिया जाता है, सब नदियों में घेर दिया जाता है, जिससे सारे मछलियाँ मर जाती हैं। आपने न्यूज़ में अक्सर सुनते ही होंगे कि कुछ क्षेत्रों में जो है मछलियाँ मरी हुई नजर आई। क्यों नजर आई? क्योंकि जितने प्रदूषित वायु थी, जितने ही जो जो रसायन थे उसको नदियों में उधेड़ दी गई, जिसके कारण सारे मछलियाँ मर गई। तो आप समझ सकते हो कि इतने कितना हमारे लिए जीव जंतु इम्पोर्टेंट है और हम इसको कैसे नष्ट कर रहे हैं। तो देखिए कुक्कुट जंतु अंडे भी प्रदान करते हैं और जंतु तथा मछलियाँ भी हमें खाद्य पदार्थ प्रदान करते हैं, जो कि जो है काफ़ी जीव हमारे लिए महत्वपूर्ण है। कीट फसलों में परागण में सहायता करते हैं। देखिए कई जगह पॉइंट ये आया है, कीट फसलों में परागण में सहायता करते हैं और जैविक रूप से अन्य हानिकारक कीटों को भी नियंत्रित करते हैं, यानी कीड़ों को वो खा जाते हैं। ये सभी एक जो है संतुलित पारितंत्र बनाते हैं और इससे इसलिए इसका जो संरक्षण करना हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है, तब भी जो है हमारा अस्तित्व भी बना रह सकता है। ठीक है, अगर ये क्वेश्चन आपको अच्छे समझ में आ गया है तो लाइक से सब्सक्राइब कीजिए, जितना हो सके इस वीडियो को जो है अपने दोस्तों को पहुंचाने में आपने Tripan study centre का हेल्प करना है। ठीक है, और साथ में जो है कमेंट करना मत भूलिए। अच्छा लगा तभी भी कमेंट कीजिए, बुरा लगा फिर भी कमेंट कीजिए, कुछ आप सजेशन देना चाहते हो तो उस पर भी कमेंट कीजिए, ठीक है, कुछ गलतियां हैं उस पर भी कमेंट कीजिए, ठीक है। और पहली बार वीडियो देख रहे थे तो चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिए, क्योंकि आपको आने वाला जो है टेंथ क्लास, ग्यारहवीं, बारहवीं, हर जगह जो है आपके लिए Tripan Study Centre बहुत कुछ पड़ा हुआ है, लेकिन वो तभी आपको प्राप्त हो पाएगी जब आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखोगे, नहीं तो अगर आप रिसर्च करोगे तो आप शायद Tripan Study Centre की आवाज़ नहीं सुन पाओगे।